So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स जो है मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट ज़रूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत करेंगे हम TATA POWER के साथ। TATA POWER की अगर हम बात करें तो स्टॉक में 455.50 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग देखने को मिल जाती है। रिटर्न्स की बात करें तो 2.35 रुपीज़ के अराउंड तक के नेगेटिव रिटर्न्स हमें लास्ट ट्रेडिंग सीजन देखने को मिले। वहीं अगर देखिए स्टॉक में कल के लिए आप पॉजिटिव रह सकते हो क्योंकि शेयर में अगर देखिए तो एक तगड़ी न्यूज़ आ रही है। 460 मेगावाट का एक कोलैबोरेशन हुआ है एसजेवीएन के साथ, एक पैक्ट साइन किया गया इनकी ओर से। तो ये काफ़ी हद तक अगर देखिए तो एक बड़ी चीज़ है एफडीआरई प्रोजेक्ट के लिए यहाँ पर ये डील हुई है। और 460 मेगावाट का यहाँ पर अगर देखिए एक प्रोजेक्ट ये सेट करेंगे तो एक बड़ी चीज़ है। और इस चीज़ का इफेक्ट जो है एसजीवीएन के ऊपर तो पड़ेगा ही पड़ेगा, बट TATA POWER के ऊपर भी इसका काफ़ी हद तक पॉजिटिव इफेक्ट पड़ने वाला है। और वही अगर देखिए TATA POWER में आने वाले टाइम में आप पॉजिटिव रह सकते हो क्योंकि 8 मई अगर देखा जाए तो 8 मई इसके लिए काफ़ी हद तक आईएमपी रहने वाला है। 8 मई को यहाँ पर अगर देखिए डिविडेंड का अनाउंसमेंट होगा, प्लस इसके रिजल्ट्स भी अनाउंस यहाँ पर होने वाले हैं। और यहाँ पर अगर देखें 8 मई से पहले पहले बड़े-बड़े फ्लक्चुएशंस यहाँ पर नज़र आने वाले हैं। डेट के बारे में मैं आपको एक बार और क्लियर कर देता हूँ। 8 मई 2024 इसके ऑडिटेड रिजल्ट्स अनाउंस हो गए, प्लस यहाँ पर इसके, अ, डिविडेंड भी अनाउंस होगा, फाइनल डिविडेंड कंपनी की ओर से दिया जाना है। इस पॉइंट के ऊपर ध्यान रखो। लेवल डिस्कस करेंगे पहले, और एक हमारा एक इम्पॉर्टेंट शेयर है उसे हम देख लेते हैं। टाटा टेक्नोलॉजीज लिमिटेड को हम देख लेते हैं। टाटा टेक्नोलॉजीज़ की अगर बात करें, TATA TECH की अगर बात करें तो वन थाउजेंड एटी फाइव रुपीज़ के अराउंड तक की स्टॉक ने क्लोजिंग दी। गिरावट रही है शेयर में। अगर देखें फाइनली इसके रिजल्ट्स आ गए हैं और काफ़ी टाइम से लोग वेट कर रहे थे इसके रिजल्ट्स का। परसों के दिन इसके रिजल्ट्स अनाउंस हो गए और वही के देखें 3 मई को रिजल्ट्स अनाउंस हुए थे, बट जो प्रॉफिट रहा है उसमें 28% तक का फॉल देखने को मिला है। 28% तक का फॉल देखने को मिला है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 157 करोड़ के अराउंड तक का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Tata Technologies released its January to March quarter results on Friday. बिल्कुल फ्राइडे के दिन रिजल्ट अनाउंस हुआ है। 28% डिक्लाइन हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नेट प्रॉफिट। और वही अगर देखिए 216 करोड़ था एफ वाई ट्वेंटी थ्री में, और अभी की बात करें तो एफ वाई ट्वेंटी फोर में 157 करोड़ तक के ये रह गया है। रेवेन्यू की बात करें, रेवेन्यू भी 7% के यहाँ पर डिक्लाइन हुआ है। और 1402 करोड़ था प्रीवियस ईयर, और इस ईयर की बात करें तो 1300 करोड़ है। तो यहाँ पर इसमें कुछ चीज़ें देखने को मिली। अ, वही अगर देखें ख़राब रिजल्ट्स के चलते एक अच्छी चीज़ हुई है कि ये डिविडेंड अनाउंस हुआ है और डिविडेंड कितना अनाउंस हुआ है वो चीज़ हम देख लेते हैं। तो the board of Tata Technologies has recommended a final dividend of 8.40 rupees and a special dividend of 1.65 rupees. Equity share of two each recommended final dividend जो है 8.40 रुपीज़ रहेगा। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। यानी अगर देखिए यहाँ पर फाइनल डिविडेंड प्लस यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो स्पेशल डिविडेंड है वो भी दिया जाने वाला है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ हमें नज़र आई है। और वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो डिविडेंड का पेमेंट है वो थर्टी डेज़ के अंडर अंडर कर दिया जाएगा। यहाँ पर एजीएम की ओर से फैसला लिया गया है। तो एक ये कुछ चीज़ें हैं जिनके ऊपर आपको फोकस रखना चाहिए। TATA POWER में लेवल्स क्या कहते हैं, किन पॉइंट्स के ऊपर हमें यहाँ पर ध्यान देना चाहिए, तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो देख लेते हैं TATA POWER में वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर देखें जिन लेवल के बारे में हमने डिस्कशन किया था उसके हिसाब से तो काफ़ी अच्छे रिटर्न मिले। यहाँ पर वन आवर के टाइम फ्रेम पर गए तो यहाँ से स्टॉक में गिरावट थी, असेंडल डिसेंडल टाइप ट्रायंगल्स बने, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक अच्छा ऊपर की ओर गया भी। और अभी की अगर हम बात कर लें फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो स्टॉक किस तरीके से रिटर्न दे रहा है, क्या परफॉर्म ये कर रहा है। तो TATA POWER में अगर हम देखें तो यहाँ पर बिल्कुल एक पॉजिटिव वाइब तो ये शेयर दे रहा है, बट यहाँ पर अगर देखें ये लेवल के ऊपर सस्टेन करना इंपॉर्टेंट है, इस लेवल के ऊपर सस्टेन करना इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर अगर देखें सस्टेन करने की इसने पूरी कोशिश की है, क्योंकि इस पॉइंट पे अगर देखें थोड़ा स्ट्रगल कर रहा था, सपोर्ट लेके इसने ऊपर की ओर के जंप बताया, यहाँ पर भी ये नीचे क्यों रहा है और अभी इसी लेवल को ब्रेक करके ऊपर की ओर जाने की ये कोशिश कर रहा है। तो बिल्कुल पॉजिटिव नंबर्स तो नज़र इसमें आने वाले हैं कल के दिन। इस पॉइंट को लेकर आप पॉजिटिव रह सकते हो। कल एक अच्छी रैली हमें देखने को मिल सकती है यहाँ से। फोर सिक्सटी फोर वो फोर सिक्सटी के अराउंड जाने की पूरी कोशिश तो ये स्टॉक करेगा ही करेगा। TATA TECH की भी हम बात कर लेते हैं। TATA TECH में किन पॉइंट्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए, तो टाटा टेक्नोलॉजीज़ को देख लेते हैं हम। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर टाटा टेक्नोलॉजीज़ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर देखें कहीं ना कहीं एक head and shoulder type pattern बना रहा है। तो यहाँ से अगर देखें एक नेगेटिव पैटर्न है, तो एक बेयरिश सेंटीमेंट इंडिकेट यहाँ पर कर रहा है, एक बेयरिश मोमेंटम यहाँ पे आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये ट्रेड लाइन इंपॉर्टेंट होगी, अगर ये ट्रेड लाइन ब्रेकडाउन कर देता है तो स्टॉक में यहाँ से एक फॉल जो है कंटिन्यू हो सकता है। वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी अगर देखें तो यहाँ पर वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी अगर आप देखोगे तो यहाँ से इस ट्रेड लाइन को अगर ये इस ट्रेड लाइन के अराउंड ये आने की कोशिश करेगा तो इस पॉइंट के ऊपर ध्यान रखो। अगर ये ट्रेड लाइन भी ब्रेक हो गई तो स्टॉक में कंटिन्यू एक बड़े फॉल देखने को मिल सकता है, एक बड़ा फॉल देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर एक राइजिंग वेज टाइप चैनल है वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी, तो यहाँ पर ये आएगा, हो सकता है सपोर्ट लेके ऊपर चले जाए, बट यहाँ से ब्रेकडाउन अगर आता है तो एक फॉल कंटिन्यू हो सकता है। तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखें या फिर वन आवर के टाइम फ्रेम पर। तो दोनों ही टाइम फ्रेम्स पे अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं एक बेयरिश इंडिकेशन हमें मिल रहा है, तो एक गिरावट यहाँ से पॉसिबल है। तो देखेंगे आगे क्या होता है। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें जो है डिस्कस कर चुके हैं हम इन पर्टिकुलर शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो उनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको।